Hello friends, Welcome to my channel Talking Facts, मेरे चैनल Talking Facts में आपका स्वागत है आप सबने कभी ना कभी बिजली का जट्का जरूर मेहसूस किया होगा या फिर सुनाई होगा दोस्तों बिजली का जट्का बहुती दरनाक नहीं होता है कन्ट लगने से श्रीर बूरी तरह से जोलस जाता है जिससे इंसान की मौत भी हो जाती है पर क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर कंट लगने से मौत क्यूं हो जाती है ऐसा क्यूं होता है आप सबको पता ही होगा कि इलेक्टिस यानी बिजली में दो टर्मिनल्स पॉजिटिव और नेगेटिव होते हैं जहां positive को धनात्मक और negative को रिनात्मक टर्मिनल कहते हैं बिजली का करंट यानि electron हमेशा positive से negative क्योर बहते हैं और जब करंट मनुश्य के स्रीर से उकर गुज़ता है तो बिजली कजटका लगता है ऐसा क्यूं होता है चलिए बताता हूं करंट लगने पर वह श्रीर में सबसे पहले बढ़िया conductor ढूनता है और आप जानते हैं हमारे श्रीर में काही मात्रा में blood होता है जिसमें हीमोगलोबिन पाए जाता है या हीमोगलोबिन सीधे तार पर लोहे के ही होते है और लोहा विदूत का बढ़िया चालक होता है अब होता यह है कि श्रीर के हीमोगलोबिन को करंट की गती से दोलना पलता है और मसल से मस्तिश को पिजली की गती से संकेत पहुंचते हैं जो हमें जट के कानूबाव देते हैं अब जानते हैं कि करंट लगने पर मौत क्यूं हो जाती है मनुष्य के सिर्ण में 65-70% तक पानी होता है हाईस नड लगने पर मनुष्य की बॉली में मौजूद खून में जल की कमी हो जाती है यानि कि करंट श्रीर के पानी को जला देता है जिससे खून गाड़ा हो जाता है खून गाड़े हो जाने के कारण खून में मिली ओक्सिजन बॉली के सबी यंगों को नहीं मिल पाती है और ओक्सिजन की कमी के कारण श्रीर के अंक काम करना बंद कर देते हैं जदी जटका तेज है और खून से पानी काफी ज़्यादा मात्रा में जल चुका है तो मौत हो जाती है अब बात करते हैं कि लो करंट पर इंसान के साथ क्या होता है लो करंट पर AC electricity हर्ट के blood flow और हर्ट की electric pulse को बादित करती है इसलिए हम फल पराना शुरू हो जाते हैं जिसे ventricular fibrillation का जाता है तेजी से फल पराने से हमारा हर्ट blood pump करने के लिए weak हो जाता है अगर fibrillation बन ने हुई तो योग घा तक हो सकता है आपको जानकारी कैसी लगी? कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सबस्क्राइब करें